स्वागत है आप सभी लाडली बहनाओं का Daily Rojgar की एक नई वीडियो पर, जहां पर madhyapradesh ladli behna 15वीं किस्त 2024 से जुड़ी काफ़ी महत्वपूर्ण खबर आप सभी को मिलने वाली है। जैसा कि आप यहां पर देख सकती हैं कि आज मिलेगा बहनों को रक्षाबंधन का उपहार। मतलब आपके लिए रक्षाबंधन उपहार के रूप में किस्त का पैसा, ढाई सौ रुपये उपहार, साढ़े चार सौ सब्सिडी, पच्चीस हज़ार आवास किस्त और तीसरा चरण, इस प्रकार की काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलने वाली हैं। इसके साथ ही आज बहनों को बड़ी खुशखबरी मुख्यमंत्री मोहन यादव जी द्वारा प्रदान की जा सकती है। तो आप सभी के लिए आज की यह महत्वपूर्ण जानकारी जानना आवश्यक है, जो कि आपको इस वीडियो पर जुड़े रहकर मिलने वाली है। तो कृपया कर इस वीडियो पर अंत तक जुड़े रहें। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं कि सीएम madhyapradesh की ऑफिशियल जानकारी में आप सभी के लिए रक्षाबंधन के अवसर पर होंगे विशेष कार्यक्रम, जिसमें आपके लिए यह सभी उपहार मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर हम सभी उपहारों की जानकारी विस्तार पूर्वक आपको प्रदान करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको बता दें कि रक्षाबंधन का उपहार आपको 10 अगस्त को मिलने वाला है, जो कि विजयपुर जिला श्योपुर से लाडली बहनों के खाते में सिंगल क्लिक द्वारा अंतरित होगी राशि। मतलब आपके लिए आज यह पैसा ट्रांसफ़र किया जाने वाला है। तो किस योजना के तहत कितना पैसा आपको मिलने वाला है, इसकी जानकारी आपके लिए अब मिल रही है। आपको बता दें कि लाडली बहना योजना अंतर्गत अगस्त महीने की राशि बारह सौ पचास रुपये, साथ ही विशेष सहायता के रूप में सभी लाडली बहनों के खाते में ढाई सौ रुपये अंतरित किए जाएंगे। मतलब आपके लिए कुल पंद्रह सौ रुपये की राशि इस महीने मिलने वाली है। इसके साथ ही आपको बता दें कि 10 अगस्त 2024 को रक्षाबंधन और सावन उत्सव की थीम पर प्रदेश में पच्चीस हज़ार स्थानों पर कार्यक्रम किया जाने वाला है। इसके अलावा 9 अगस्त, 11 अगस्त, 12 अगस्त, 13 अगस्त इत्यादि दिनों पर भी कार्यक्रम किए जाने वाले हैं, जिनकी जानकारी आपके लिए यहाँ पर महत्वपूर्ण नहीं है। जो भी जानकारी महत्वपूर्ण थी हमने यहाँ पर दी। यदि हम और भी उपहारों की बात करें तो इसकी जानकारी भी आप अब प्राप्त करने वाले हैं। इसके अलावा यदि हम गैस सब्सिडी की बात करें तो आप सभी लाडली बहनाओं के लिए शिवराज सिंह चौहान जी की सरकार से ही गैस सब्सिडी का पैसा मिलना शुरू हो चुका है। मतलब आपको अभी भी यह साढ़े चार सौ रुपये की सब्सिडी बैंक खाते में प्रदान की जा रही है और लगातार आपको मोहन यादव जी द्वारा भी गैस सब्सिडी का पैसा प्रदान किया जाता रहेगा।
बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल और ख़बरों के माध्यम से यह सूचित किया गया है कि 10 तारीख को आपको किस्त का पैसा एवं कई सारे उपहार प्रदान किए जाएंगे, जिनकी जानकारी हमने आपको पहले ही दे दी है। यदि हम बात करें कि तीसरा चरण एवं महिलाओं को ऑनलाइन आवेदन करने हेतु पोर्टल कब खुलेगा, तो आपको बता दें कि वंचित महिलाओं के लिए खुल सकता है लाडली का पोर्टल। आपको बता दें कि ladli behna Yojana से प्रदेश की लाखों महिलाएं वंचित हैं, जो कि सीएम हेल्पलाइन एवं अन्य माध्यमों पर शिकायत कर योजना में शामिल होने के लिए मांग कर चुकी हैं। सूत्रों के मुताबिक सरकार इसके लिए पोर्टल खोल सकती है। अब आपको बता दें कि यह काम सावन के महीने में ही किया जा सकता है, मतलब आज 10 अगस्त 2024 को कोई बड़ा ऐलान किया जा सकता है, जिसमें उम्मीद लगाई जा रही है कि महिलाओं को तीसरे चरण से जुड़ी जानकारी मिल पाएगी। तो आप सभी महिलाओं के लिए रक्षाबंधन उपहार के रूप में बहुत सारी जानकारियां दी गईं, जैसे कि आपको पंद्रह सौ रुपये किस्त मिलेगी, ढाई सौ रुपये उपहार, साढ़े चार सौ रुपये सब्सिडी और तीसरा चरण चालू होगा। इसके अलावा यहाँ पर आपके लिए आवास किस्त से जुड़ी जानकारी नहीं मिली है। तो आपको बता दें कि अब तक आवास किस्त का कोई भी ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन उम्मीद लगाई जा रही है कि 10 अगस्त 2024 को आवास किस्त को लेकर कोई निर्णय जारी हो सकता है, जो कि बहनों के लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी हो सकती है। तो आप सभी महिलाएं आज इंतज़ार करें, जैसे ही यह सम्मेलन शुरू होता है आप सभी के लिए 15वीं किस्त का पैसा मिलेगा और बहुत सारे उपहार भी मिलेंगे। इसके अलावा बहुत सारी जानकारियां और खुशखबरी आप सभी महिलाओं को मोहन यादव जी द्वारा प्रदान की जाएंगी। तो आप सभी हमारे चैनल से जुड़ी रहकर ऐसी ही अपडेट देखती रहें एवं आज सम्मेलन के माध्यम से आप किस्त के पैसों का लाभ उठाएं। धन्यवाद।